जय हिंद दोस्तों। दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं मानसून, यानी कि भारत में मानसून आता कैसे है और कितने प्रकार से भारत में वर्षा होती है। तो इसी को पढ़ने के साथ हमने पिछले वीडियो में पढ़ा कि भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून से 80 परसेंट वर्षा होती है और हमने 80 परसेंट वर्षा करा दिया था। इस वाले वीडियो में हम लोग को 20 परसेंट वर्षा करानी है, यानी कि लौटते हुए मानसून से 17 परसेंट और तीन परसेंट वर्षा पश्चिमी विक्षोभ से, ठीक है। तो पिछले वाले वीडियो में हमने क्या क्या पढ़ा, एक बार क्विक क्विक रिवीजन करते हैं। देखिए, मानसून अरबी भाषा का शब्द है, इसका मतलब होता है दिशा बदलने वाली हवा, और इसे सबसे पहले हिप्पालस ने बताया था और इसका वर्णन किताब में अल-मसूदीन ने किया था। उसके बाद हमने पढ़ा कि जिस भाग में वर्षा होती है, यानी कि मान लीजिए यह पर्वत है तो इसके इस साइड में, यानी कि जिधर वर्षा होती है इसे हम लोग कहते हैं पवनाभिमुख वर्षा, और जिधर वर्षा नहीं हो पाती उसे हम लोग कहते हैं वृष्टि छाया वाली वर्षा, यानी कि इधर वर्षा नहीं हो पाई। उसके साथ ही हमने पढ़ा फेरल का नियम, और फेरल के नियम पढ़ने के साथ हमने पढ़ा दक्षिण पश्चिम मानसून, ठीक है, अस्सी परसेंट वर्षा इसी से होती है। इसको एक बार हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। आपके सामने जो काला काला दिख रहा है यह सब पर्वत है, ठीक है। यह वाला भाग है पश्चिमी घाट का पर्वत, यह है पूर्वी घाट का पर्वत, यह हो गया आ, कौन सा, यह हो गया अज, अजंता यार कौन सा पर्वत हो गया। और इसे ऊपर वाला देखिए हो गया सतपुड़ा, और इसके ऊपर वाला हो गया अरा विंध्याचल रेंज, और यहाँ पर हो गया गिर पर्वत, और यहाँ पर हो गया राजस्थान में कौन सा पर्वत है, माउंट आबू, जिसकी सर्वोच्च चोटी यानी कि अरावली का पर्वत, और यहाँ पर हो गया यह हिमालय पर्वत, और उसके साथ यहाँ पर राजमहल की पहाड़ियाँ हो गई, और यहाँ पर हो गई गारो खासी जयंतिया, और यहाँ पर मैं यहाँ पर मिजोरम में मिजो पर्वत, नागालैंड में नागा पर्वत, और ऊपर हो गई, ऊपर कौन सी हो गई, काराकोरम लद्दाख जास्कर, यहाँ पर पीर पंजाल, ठीक है। यह सब पर्वत श्रेणियाँ हमने पिछले वीडियो में पढ़ लिया है। एक बार थोड़ा सा और जान लेते हैं कि भारत में वर्षा आती कहाँ से है। देखिए देखिए भारत में सबसे पहले वर्षा आती है यहाँ पर केरल से टकराने के बाद दो भागों में बढ़ जाती है, एक भाग चली जाती है इसकी अरब सागर वाली भागा, भा, अरब सागर वाली भागा मतलब अरब सागर वाली शाखा, और दूसरी शाखा चली जाती है यहाँ पर, एक यहाँ पर बंगाल की खाड़ी वाली शाखा गई यानी कि बे ऑफ बंगाल वाली शाखा, और यहाँ पर एक आई अरब सागर वाली शाखा। यहाँ पर केरल में टकराने के बाद सबसे ज़्यादा वर्षा कर देती है, सबसे पहले वर्षा कर देती है। फिर मानसून टकरा कर आया था वापस, और ऊपर आने के पश्चात मतलब ऊपर आने के साथ साथ यहाँ पर टकराया था गिरी पर्वत से। गिरी पर्वत का पिछला भाग पड़ जाता है वृष्टि छाया वाले क्षेत्र में, तो इधर वर्षा नहीं होता। हम लोग सुने होंगे कच्छ की खाड़ी में वर्षा मतलब कच्छ का मरुस्थल। और उसके बाद यहाँ पर एक शाखा इसकी आ जाती है नर्मदा वाले क्षेत्र में, यह देखिए अजंता की पहाड़ी अभी को याद है, ठीक है, दिमाग से उतर जाता है कभी कभी, अजंता वाली पहाड़ी। और एक शाखा आ जाती है यहाँ नर्मदा और विंध्याचल वाली भाग में, तो यहाँ से मानसून निकल नहीं पाता और यहाँ पर खूब मूसलाधार वर्षा होती है। और एक शाखा इसकी चली जाती है यहाँ पर अरावली वाली रेंज में। तो अरावली समानांतर पड़ता है, इसीलिए राजस्थान में वर्षा नहीं होती है, पहुंच जाता है दिल्ली में। दिल्ली में रायसीना की पहाड़ी यहाँ से टकरा करके ज़बरदस्त वर्षा करता है और उसके साथ टकराने के पश्चात ऊपर चला जाता है। ऊपर यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में धौलाधार श्रेणी से टकराता है और धौलाधार श्रेणी से टकराने के बाद यहाँ पर धर्मशाला में खूब जमकर वर्षा होती है, हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में, ठीक है, धौलाधार पर्वत से टकराने के बाद। और लास्ट में पहुँचता है पंजाब में, ठीक है, लास्ट में पहुँचता है पंजाब में। सबसे पहले कहाँ पहुँचा था? केरल में। और इधर देखिए जो बंगाल की खाड़ी वाला शाखा है, यहाँ से आने के पश्चात, यहाँ से आने के बाद मानसून टकरा जाता है यहाँ पर मेघालय वाले क्षेत्र में, यानी कि गारो खासी जयंतिया क्षेत्र में। और यहाँ टकराने के बाद यहाँ ज़बरदस्त वर्षा करता है और मासिनराम में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। और हमने बताया था कि गारो खासी जयंतिया पहाड़ी का आकार कुछ इस प्रकार है, ठीक है। तो मानसून जाता है और इसी में फंस करके बेचारा यहाँ पर खूब ज़बरदस्त वर्षा कर देता है। उसके साथ ही यह शाखा बंगाल की खाड़ी यानी पश्चिम बंगाल में आने के बाद यहाँ पर पर्वतों से टकरा करके मुड़ जाती है। कौन से पर्वतों से टकराती है? तो यहाँ पर राजमहल की पहाड़ियाँ और यहाँ खासी की, यहाँ से टकराने के पश्चात लौट आती है उत्तर भारत वाले क्षेत्र में, यानी कि उत्तर प्रदेश और बिहार वाले क्षेत्र में। यहाँ पर वर्षा करती हुई आती है, यहाँ पर फिर से चली जाती है दिल्ली में। और दिल्ली में ही अरब सागरी वाली शाखा और बंगाल की खाड़ी शाखा का यहाँ पर मिलन हो जाता है। और मिलन होने के बाद यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त वर्षा होती है। हमने सुना होगा दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में हुई बहुत ही ज़बरदस्त वर्षा, ठीक है। यह सब होते होते लगभग जून के महीने में प्रवेश किया था मानसून, फर्स्ट जून के लगभग। तो जून जुलाई अगस्त मतलब तीन महीने मानसून वर्षा करता ही रहता है और फिर इसका टाइम हो जाता है लौटने का, ठीक है। तो लौटने का टाइम होता है तो उसको यहाँ समझिए। देखिए अब मानसून लौटता क्यों है, तो मानसून लौटता क्यों, पहले इसके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर कर लेंगे और आज का टॉपिक हमारा यहीं से शुरू होता है, ठीक है। तो देखिए और समझिए। देखिए लौटते हुए मानसून से कितने परसेंट वर्षा होती है, तो सत्तर परसेंट वर्षा होती है लौटते हुए मानसून से। अब मानसून लगभग सितंबर से दिसंबर के महीने में लौटना प्रारंभ कर देता है। क्यों लौटता है? देखिए यह है कर्क रेखा और यह है जीरो डिग्री रेखा यानी भूमध्य रेखा और यह है मकर रेखा। तो भारत में वर्षा जून के महीने में आती है, यानी कि कर्क रेखा पर जब सूर्य रहता है तब भारत में वर्षा आना शुरू होती है, ठीक है। तो धीरे धीरे जब सूर्य नीचे आएगा यानी कि सितंबर के महीने में लगभग धीरे धीरे भूमध्य रेखा पर आ जाएगा, तो भूमध्य रेखा पर गर्मी बढ़ना स्टार्ट होगा। और जैसे जैसे यहाँ पर गर्मी पड़ेगा तो यहाँ का जो जल है यानी कि भूमध्य रेखा वाले क्षेत्र में यहाँ का जो जल है भाप बनकर ऊपर उठेगा। और भाप बनकर ऊपर उठेगा तो इधर यानी कि जो जून जुलाई अगस्त का सितंबर का महीना इधर है, तो यहाँ से हवाएं इस साइड में आने का प्रयत्न करेंगी, यानी कि सूरज की साइड इस साइड में, ठीक है, सितंबर के महीने में।
तो इसी कारण मानसून जो जून जुलाई अगस्त के महीने में उत्तर भारत में रहता है, धीरे धीरे मानसून अपना दिशा बदलने लगता है और दक्षिण की साइड में, दक्षिण भारत में आने की कोशिश यानी कि आने लगता है, सितंबर के महीने से शुरू हो जाता है, ठीक है। तो मानसून यहीं से लौटना प्रारंभ करता है और यह जो वर्षा होती है ठंड के महीने में वर्षा होती है, ठंड में वर्षा का कारण लौटता हुआ मानसून है, ठीक है। तो मानसून लौटता कैसे है यहाँ पर देखते हैं। देखिए मानसून इधर था तो मानसून धीरे धीरे लौटना प्रारंभ करता है और यहाँ से राजमहल की पहाड़ियों से टकरा करके मानसून मुड़ जाता है इधर दक्षिण भारत वाले साइड में। और यहाँ जब मुड़ता है तो देखिए मानसून लौटते समय इसकी अधिकतर वर्षा तो ख़त्म हो चुकी रहती है, मानसून सूख जाता है। तो मानसून में केवल आंधी तूफान व बहुत तेज़ी से हवा होता है और यह वर्षा नहीं कराता क्योंकि इसमें पानी ही नहीं बचा रहेगा, पानी बचा हुआ ही नहीं रहेगा तो वर्षा कहाँ से कराएगा, ठीक है। तो देखिए यह राजमहल की पहाड़ियों से टकराता है और यहीं से लड़ करके मुड़ जाता है इस साइड। इस साइड मुड़ने के बाद यहाँ पर उड़ीसा हो गया, उड़ीसा के बाद यहाँ पर आंध्र प्रदेश का ऊपरी वाला क्षेत्र हो गया। इस वाले भाग में आंधी तूफान बहुत ही ज़बरदस्त आता है लेकिन वर्षा नहीं होता है, ठीक है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा है कि उड़ीसा और आंध्र प्रदेश वाले तट में लौटते हुए मानसून से वर्षा क्यों नहीं होती है, क्योंकि लौटता हुआ मानसून है, बेचारा पानी उसका ख़त्म हो गया तो वर्षा कहाँ से कराएगा, ठीक है। अब देखिए मानसून धीरे धीरे आगे बढ़ता है और यहाँ पर मिल जाता है, इसे बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करता है और यहाँ से उठा लेता है पानी, ठीक है। यहाँ से पानी उठा लेगा, नमी उठा लेगा और नमी उठाने के बाद इसे यहाँ पर मिल जाएगा तट। तो आंध्र प्रदेश वाला तट और तमिलनाडु वाले तट से टकरा करके पश्चिम पूर्वी घाट से टकरा करके यहाँ पर भी बहुत ही ज़बरदस्त वर्षा करता है आंध्र प्रदेश का निचला वाला हिस्सा और यहाँ पर पूरा तमिलनाडु। तो ठंडी के दिनों में तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में बहुत ही चाँप की वर्षा होती है, बहुत ही ज़्यादा वर्षा होती है। कहाँ पर? आंध्र प्रदेश के निचले हिस्से और तमिलनाडु में। यह सब काम होते होते लगभग सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, नवंबर तक का महीना, नवंबर दिसंबर तक आ जाता है ठंडी में वर्षा। तो लौटते हुए मानसून से वर्षा कहाँ होती है? ठंडी में होती है, आंध्र प्रदेश के निचले हिस्से और तमिलनाडु में। इसका प्रोसेस समझ में आ गया होगा कि लौटते हुए मानसून से वर्षा कहाँ होती है। और इस वाले तट को हम लोग कहते हैं कोरोमंडल तट। तो क्वेश्चन पूछता है कि कोरोमंडल तट में, यानी कि कोरोमंडल तट पर वर्षा किससे होती है? तो लौटते हुए मानसून से होती है। क्यों होती है? क्योंकि यहाँ से आने के पश्चात जैसे बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करता है, यहाँ से उठा लेता है नमी, नमी यानी कि पानी उठा लेता है, पानी उठाने के साथ यहाँ पर बरस देता है। लेकिन उड़ीसा में, उड़ीसा में और आंध्र प्रदेश में क्यों नहीं बरसता है? क्योंकि अब मानसून आता है तो इसका पानी तो ख़त्म हो चुका है, बेचारा निछाना झूरा जाता है, छुच्छा जाता है, तो इसीलिए इसमें उड़ीसा में और आंध्र प्रदेश के ऊपरी हिस्से में वर्षा नहीं करा पाता है, ठीक है। और इस घटना को हम लोग मानसून का निवर्तन यानी कि लौटते हुए मानसून को हम लोग मानसून का निवर्तन भी कहते हैं, ठीक है। और समझ में हमने कई बार बता चुका है, लौटते हुए मानसून कारण उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में केवल चक्रवात आते हैं, जबकि आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु वाले क्षेत्र में वर्षा होती है। और लौटते मानसून से सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर हो जाती है? यही तमिलनाडु वाले क्षेत्र में, ठीक है।
और देखिए पीछे कुछ थोड़ा सा छूट गया है, इसे हम बता देते हैं। देखिए हमने पिछले वाले वीडियो में बताया था कि वर्षा, देखिए यहाँ पर जो वर्षा आती है यानी कि 80 परसेंट वाली वर्षा जो हमने पढ़ाया था दक्षिण पश्चिम मानसून से, यहाँ पर आने के पश्चात, आने के बाद यहाँ पर ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं और यहीं पर टकरा कर उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश वाले साइड में सभी वर्षा कर देती है। और यहाँ पर जो लेह लद्दाख वाला क्षेत्र है, ठीक है, यहाँ पर ऊंचे ऊंचे पर्वत है, यहाँ पर वर्षा मानसून आ ही नहीं पाता है। अब जहाँ यहाँ पर आ नहीं पाएगा तो यहाँ पर सूखा क्षेत्र रह जाएगा लेह लद्दाख वाला एरिया, तो लेह लद्दाख वाला एरिया सूखा ही रह जाता है, यहाँ पर वर्षा नहीं हो पाती है, ठीक है, लेह लद्दाख। तो अब तो समझ में आ गया होगा कि लेह लद्दाख वाले क्षेत्र में वर्षा क्यों नहीं होती, क्योंकि यहाँ तक मानसून आते आते खत्म हो जाता है, इतने बीच में ही ऊंचे ऊंचे पर्वत पड़ जाते हैं हिमाचल हिमालय के कि वर्षा सब इधर ही हो जाती है। अब देखिए हम लोग आते हैं अपने आज के टॉपिक में, ठीक है। तो लौटते हुए मानसून से हम लोगों ने वर्षा करा दिया, तो लौटते हुए मानसून से समझ में आ गया होगा कि वर्षा कैसे होती है। अब देखिए अब एक मानसून बचा तीसरा वाला, ठीक है, दक्षिण पश्चिमी मानसून यानी कि तीसरा वाला दक्षिण पश्चिमी विक्षोभ। पश्चिमी विक्षोभ से वर्षा केवल तीन परसेंट होती है और यह ठंडियों के दिनों में होती है। तो यह कैसे होती है इसको हम लोग समझ लेते हैं। अब तक हमने समझा कि 80 परसेंट वर्षा यानी कि दक्षिण पश्चिमी मानसून से हो गई और लौटते मानसून सत्तर परसेंट वर्षा हमने अभी आज करा दिया। अब तीन परसेंट वर्षा कराना है हम लोग को पश्चिमी विक्षोभ से। तो समझिए पश्चिमी विक्षोभ होता क्या है। देखिए आपके सामने दिख रहा होगा पूरे वर्ल्ड का मैप, और वर्ल्ड के मैप में यहाँ पर है भूमध्य सागर यानी कि मेडिटेरेनियन सी यानी कि भूमध्य सागर, और इधर चलती हैं बहुत ही जेट हवाएं, ठीक है। अटलांटिक महासागर में एक हवा चलती है, आ, उस हवा को हम लोग कहते हैं जेट हवा, यानी कि बहुत तेज़ी से हवा चलती है। देखिए यहाँ से जेट स्ट्रीम, इधर से अटलांटिक वाले महासागर से चलती है जेट स्ट्रीम ठंडी के दिनों में। अब यह जेट स्ट्रीम जैसे ही आती है भूमध्य सागर के ऊपर, भूमध्य सागर के ऊपर आने के साथ यह भूमध्य सागर से जल उठा लेती है और जल उठाने के बाद आगे बढ़ती है और आगे बढ़ती है जहाँ जहाँ इसे पहाड़ मिलेगा टकरा करके वर्षा कर देगी। देखिए यहाँ पर एक पर्वत मिलेगा हिंदू कुश पर्वत और यह हिमालय यानी कि हिमालय का विभाग है हिंदू कुश पर्वत, तो हिंदू कुश पर्वत से टकरा करके वर्षा कर देती है। और लेकिन इसके जो पीछे वाला क्षेत्र यानी कि भारत में जो बचेगा उसे वह आ जाएगा वृष्टि छाया वाले क्षेत्र में। वृष्टि छाया वाले क्षेत्र में वर्षा बहुत कम होती है, हमने बताया था ना बीस परसेंट अस्सी परसेंट, तो बीस परसेंट वर्षा होती है वृष्टि छाया वाले क्षेत्र में। तो अपना भारत का क्षेत्र जो ऊपर वाला पड़ जाएगा इसे हम लोग कहते हैं वृष्टि छाया वाले क्षेत्र में, इसीलिए बहुत कम वर्षा होती है ठंडी के दिनों में, ठीक है। देखिए यहाँ पर समझिए, इधर से आया मानसून, मानसून आने के साथ इस वाले पर्वत में टकरा गया। यह पर्वत कौन सा है?
हिंदूकुश पर्वत। हिंदूकुश पर्वत पाकिस्तान और अफगानिस्तान को विभाजित करता है और यह हिमाचल प्रदेश यानी कि हिमालय का ही भाग है हिंदूकुश पर्वत। अब देखिए मानसून इधर से आया, अब यहाँ पर टकरा जाएगा और टकराने के साथ इस वाले एरिए में वर्षा बहुत तेज़ी से होती है। लेकिन हमने बताया ना वृष्टि छाया क्षेत्र होता है, तो कुछ भाग इसके ऊपर से टकरा करके प्रवेश कर जाता है भारत में। और जब भारत में प्रवेश कर जाएगा तो भारत का ऊपरी वाला जो भाग है यानी कि उत्तराखंड हुआ, पंजाब हुआ, हरियाणा, मुख्य रूप से हर पंजाब में, तो यहाँ पर वर्षा एकदम धीरे धीरे होती है, मध्यम मध्यम, बूंद बूंद, हम रिमझिम वर्षा हम लोग कहते हैं रिमझिम वर्षा। तो यहाँ पर वृष्टि छाया वाले क्षेत्र में पड़ने के कारण यहाँ पर वर्षा धीरे धीरे होती है, क्योंकि यह भाग वृष्टि वाले क्षेत्र में पड़ता है। और इस वाली घटना को हम लोग कहते हैं पश्चिम विक्षोभ, यानी कि पश्चिम से आ रहा है या मानसून पश्चिम से आ रहा है ना, तो इसे हम लोग कहते हैं पश्चिम विक्षोभ। और यह ठंडी के दिन में होता है। तो देखिए सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ कराता है? पंजाब में। पंजाब के बाद सबसे ज़्यादा वर्षा हरियाणा में, ठीक है, पंजाब हरियाणा, फिर उसके बाद यूपी में भी पहुँच जाता है वर्षा, यूपी में कराता है, फिर इधर बिहार में, ठीक है। तो पश्चिम विक्षोभ से वर्षा कहाँ कहाँ होती है, देखिए इस वाले मैप में समझिए। देखिए इधर से वर्षा आया और पाकिस्तान वाले क्षेत्र में कराया, लेकिन यह भारत के क्षेत्र में भी प्रवेश करता है। जैसे पंजाब में, पंजाब में वर्षा करा देता है और उस समय पंजाब में ठंडी के महीने में आता है और उस समय उत्तर भारत में गेहूं की फसल बोई रहती है, गेहूं हो गया, चन्ना उन्ना वगैरह, चन्ना तो ठंडी में, हाँ ठीक है, गेहूं चना की फसल रहती है और उस फसल को हम लोग कहते हैं रबी की फसल। और उस समय पंजाब में बहुत ज़्यादा मात्रा में बोया जाता है रबी की फसल, हालांकि पूरे उत्तर भारत में इस साइड में बोया जाता है। और जब यह पश्चिमी विक्षोभ का वर्षा आता है तो यह वर्षा गेहूं के लिए टॉनिक का काम करता है, इसीलिए इस वर्षा को टॉनिक वर्षा भी कहते हैं। क्योंकि देखिए गेहूं का जो फसल होता है उसमें बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, केवल एक दो बार दो गेहूं पार। और यहाँ जो पंजाब वाले किसान हैं इस यह लोग तो एक बार भी पानी नहीं देते हैं, क्योंकि पश्चिमी विक्षोभ का वर्षा इन लोगों को मिल जाता है और यह वर्षा भी एकदम धीरे धीरे बरसता है, एकदम सोने की तरह यहाँ पर काम करता है, इसे इसीलिए पंजाब में इसे टॉनिक वर्षा भी कहते हैं। तो पंजाब के किसान इसीलिए खुशहाल रहते हैं क्योंकि पंजाब में जैसा मौसम चाहिए वैसा मौसम यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर बारिश बहुत आसानी से उपलब्ध मतलब होती है, धीरे धीरे होती है और इन लोगों को पानी देना नहीं पड़ता है और फसल भी बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है, इसीलिए पंजाब के किसान खुशहाल रहते हैं, हरे भरे रहते हैं, ठीक है, हष्ट पुष्ट रहते हैं। और यह वर्षा धीरे धीरे उत्तर भारत वाले क्षेत्र यानी कि यूपी बिहार में भी वर्षा होती है और यूपी बिहार में भी काफ़ी फसल जो होती है रबी की फसल बढ़िया होती है इस टॉनिक वर्षा के कारण, ठीक है। तो तीन परसेंट वर्षा इसी से होती है दक्षिण पश्चिम विक्षोभ से। अब तो समझ में आ गया होगा कि पश्चिम विक्षोभ क्या है। देखिए अभी रुकिए नहीं, अभी ख़त्म नहीं हुआ है। देखिए यह जो वर्षा आती है तो देखिए यह वाला जो हिंदू कुश पर्वत का अगला वाला हिस्सा है यह ऊंचा है, पीछे वाला जो भाग है यह थोड़ा नीचा है। तो वर्षा कभी-कभी आती है तो अपने रास्ते से बहक जाती है। मानसून जब अपने रास्ते से बहक जाता है तो यह अरावली क्षेत्र, अरावली वाला, अरावली करें हिंदू कुश वाला जो पर्वत है इसके पीछे वाले भाग में आता है और वर्षा करा देता है राजस्थान क्षेत्र में। और राजस्थान में हमने बताया कि राजस्थान में यहाँ पर एक कौन सा पर्वत है, अरावली पर्वत है, ठीक है। अरावली पर्वत यह राजस्थान में है। और यहाँ पर है यह जो वर्षा आती है, जब कभी वर्षा थोड़ी बहक जाती है तो यह राजस्थान में भी प्रवेश कर जाती है। और जैसे ही राजस्थान में प्रवेश करती है तो देखिए यहाँ पर राजस्थान को फ़ायदा हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो अरावली है, अरावली पर्वत है, यह इसके परपेंडिकुलर यानी कि नब्बे डिग्री यानी कि समानांतर नहीं मिलती है। तो यहाँ पर अरावली क्षेत्र से टकरा करके यहाँ पर वर्षा हो जाती है राजस्थान में। तो राजस्थान में वर्षा हो जाती है और राजस्थान राजस्थान तो मरुस्थल वाला क्षेत्र है और राजस्थान में कभी कभार वर्षा हो जाती है। और यह जो वर्षा होती है राजस्थान में, इसे हम लोग मावठ वर्षा कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्या कहते हैं, मावठ वर्षा। जो पश्चिमी विक्षोभ से राजस्थान में वर्षा होती है उसे हम लोग मावठ वर्षा वर्षा कहते हैं। ये कभी कभी होती है और इसीलिए राजस्थान वाले क्षेत्र में वर्षा हो जाती है। इसीलिए यह दुनिया का एकमात्र मरुस्थल है जहाँ की मरुस्थल होने के बावजूद भी यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं। कहाँ पर? राजस्थान के थार मरुस्थल में। क्यों रहते हैं? क्योंकि यहाँ पर कभी कभार वर्षा हो जाती है, ठीक है। तो वर्षा ही जीवन का आधार है, जहाँ वर्षा नहीं होगी कुछ नहीं होगा, वहाँ लोग रहेंगे कहाँ के। तो यहाँ पर थार का मरुस्थल है और यहाँ पर कभी कभार वर्षा हो जाती है, इसीलिए यहाँ पर यह दुनिया का एकमात्र ऐसा मरुस्थल है जहाँ पर आ, मतलब मरुस्थल में मनुष्य यहाँ पर लोग ज़्यादा रहते हैं। कहाँ पर? राजस्थान में, राजस्थान के थार मरुस्थल में। और इस प्रकार से हमने समझ लिया पूरी तरीके से पश्चिमी विक्षोभ। पश्चिमी विक्षोभ से वर्षा केवल तीन पर तीन परसेंट होती है, ठीक है। एक बार फिर समझते हैं, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा? पश्चिमी विक्षोभ। तो पश्चिमी विक्षोभ हमने बताया, देखिए यहाँ पर भूमध्य सागर है और पश्चिमी से जेट हवाएं चलती हैं, हवाएं अपने जल उठा लेती हैं। और यहाँ पर है हिंदू कुश पर्वत, हिंदू कुश पर्वत से आकर टकराती है और यही वर्षा आ जाती है। कुछ वर्षा मतलब बहक कर आ जाती है भारत में। तो भारत में आने के साथ बंगाल, यहाँ पर पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, उत्तर प्रदेश में वर्षा कराती है। और यह वर्षा बहुत ही धीरे धीरे होती है, आ, मतलब धीरे धीरे क्या होती है, होती है जो कि गेहूं के फसल यानी कि रबी के फसल के लिए टॉनिक का काम करती है। और इसको हमने पूरी तरीके से समझा दिया, ठीक है, कि पंजाब में क्यों वर्षा होती है, हरियाणा में और यूपी में। और देखिए कुछ भाग जो भाग करके आ जाता है, यहाँ पर पड़ता है अरावली पर्वत। तो कुछ वर्षा अगर नीचे वाले भाग से आया तो राजस्थान में भी वर्षा करा देता है। राजस्थान के थार के मरुस्थल में एक बार तो ऐसा हुआ था कि सन 2003-4 के में राजस्थान में बाढ़ आ गई थी, इतनी ज़्यादा वर्षा हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर थार का मरुस्थल है, तो थार के मरुस्थल में सबसे ज़्यादा व्यक्ति लोग क्यों रहते हैं? क्योंकि यहाँ पर कभी कभार वर्षा भी हो जाती है अरावली पर्वत से टकरा करके। देखिए अरावली पर्वत जब दक्षिण पश्चिम मानसून से जब वर्षा आ रही थी तो यहाँ पर तो यहाँ पर बेचारे में वर्षा नहीं हो पा रही थी, समानांतर पड़ जा रहा था, लेकिन इसको फ़ायदा यहाँ से हुआ कि यह वाली जो वर्षा आई इससे टकरा गई, इससे टकरा गई तो राजस्थान में बारिश भी कर देती है और इस बारिश को हम लोग मावठ वर्षा कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने भारत में जितने भी मानसून थे, मतलब भारत में वर्षा कितने प्रकार के मानसून से होती है, यह सभी हमने पढ़ करके आज ख़त्म कर दिया। उम्मीद करते हैं कि समझ में भी आया होगा, ठीक है।
अरबी भाषा का यह शब्द है मानसून। और पूरा हमने टोटल पढ़ा दिया। भारत में वर्षा टोटल तीन प्रकार से होती है, ठीक है। तो कौन कौन सी थी? अस्सी परसेंट वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से थी और सत्तर परसेंट वर्षा लौटते हुए मानसून से और तीन परसेंट वर्षा पश्चिमी विक्षोभ से। तो उम्मीद करते हैं कि यह मानसून वाला जो टॉपिक है आप लोग का क्लियर हो गया होगा। अब इसे भूलने की गुंजाइश तो नहीं है, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लोगों के साथ, लोगों के साथ शेयर करें और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।